जो हमसे टकराएगा मिट्टी से मिल जाएगा।
मैं इस समय झाबुआ की कृषि उपज मंडी में हूँ, जहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के लिए एक सद्बुद्धि यज्ञ इन आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने आयोजित किया है। और सद्बुद्धि यज्ञ का उद्देश्य क्या था और क्या इनकी मांगे हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। आप लोग क्यों नाराज हो सीएम साहब से, उनको सद्बुद्धि देने के लिए यज्ञ कर रहे हैं?
क्यों क्योंकि कई बार हमने ज्ञापन दिया, कई बार हमने रैलियाँ निकाली, लेकिन सरकार के दिमाग में कुछ भी नहीं आता है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को हम बहनों बहनों बोल के उनका शोषण कर रहे हैं तो उनका शोषण ना करा जाए। आज नब्बे दिन जो जॉब करता है उसको परमानेंट किया जाता है, लेकिन हम लोग चालीस चालीस सालों से नौकरी कर रहे हैं, उसके बाद में भी हमको परमानेंट किया नहीं जा रहा। हमारे न तो हमको रिटायरमेंट पे कुछ दिया जाता है, खाली हाथ आए थे खाली हाथ चले जाएँगे, ऐसी हमारी गति है। और जबकि सर, सरकार की हर योजना का सड़क ज़मीन तक पूरा पालन हम करवाते हैं, हम घर घर जाते हैं, हम लोगों को बताते हैं, हम आयुष्मान हम बनवा रहे, टीकाकरण हम करा रहे, वैक्सीनेशन हम करा रहे, सारे काम हमको करने, और तो भी सरकार हमारी तनख्वाह नहीं बढ़ा रही है, हमारे लिए नहीं सोच रही है। ये तो कोई बात नहीं होती है। इसलिए हमने सरकार के लिए सद्बुद्धि हवन कराया कि जिससे सरकार को सद्बुद्धि आ जाए और वो अपनी बहनों के लिए सोचे। अगर बहनों के लिए सोचने के लिए उनके पास समय मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो हम तख्ता पलटेंगे, तख्ता पलट तख्ता पलटेंगे, सही में पलटेंगे।
तक, तख्ता पलट कर देंगे।
अब क्या तो पलटेंगे, क्योंकि उन्होंने जो उन्होंने वादा किया था कि हमारी बहनें जब रिटायर होंगी तो उनको एक लाख रुपए दिया जाएगा, सहायिकाएं हैं उनको पिचहत्तर हज़ार रुपये दिया जाएगा। ना सहायिकाओं को एक लाख रुपए मिल रहा है, ना कार्यकर्ता को एक लाख रुपए मिल रहा, ना सहायिकाओं को पिचहत्तर हज़ार रुपये मिल रहा। अरे हमारे को भी तो रिटायरमेंट के बाद खाना के नहीं, बुढ़ापे में हमारे भी हाथ पाँव दुखेंगे, सब कुछ होगा, दवा खाने की पैसा लगेगा, वो सब चीज़ें कहाँ से हमको करनी। हमने पूरी ज़िंदगी आपकी सेवा करी, लेकिन आपने हमको क्या दिया, क्या दिया? ये तो बात होती है कि नहीं, क्या सोचना चाहिए सरकार को।
सिर्फ वेतन बढ़ाने की मांग है या परमानेंट की भी मांग है?
परमानेंट।
परमानेंट की मांगे है हमारी और हम लोग आज आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ संबंध भारतीय मजदूर संघ से इकट्ठा हुए। पूरे मध्य प्रदेश में आज हम लोगों ने सद्बुद्धि हवन के लिए मुख्यमंत्री जी को सद्बुद्धि मिले, क्योंकि हमारी बहनें इतनी मतलब पिछड़ा हो गई है। कुपोषण इस विभाग में महिला बाल विकास का कुपोषण दूर करते करते खुद भी कुपोषण हो चुकी है, क्योंकि इनका कोई भी सरकार ध्यान नहीं दे रहा है। और सरकार आज तक भी उन्होंने इतने हमने ज्ञापन दिए, इतने कार्यक्रम कराए, सब कुछ, लेकिन सरकार हमारा बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है। दूसरी बात यह है कि सरकार ने हमें कोविड में काम किया, करवाया, हम सुबह से लगा के शाम तक जान जोखिम में डाल के मेरी बहनों ने काम किया, तब भी हमको सरकार ने एक प्रमाण पत्र भी नहीं प्रोत्साहित के रूप में दिया कि नहीं बहन ने काम किया है तो उसका हमें वो होता कि आज हमने काम किया उसका, लेकिन नहीं। दूसरा हमने आयुष्मान में हमने काम किया, आयुष्मान भारत मतलब हमने इतना काम किया, आधार कार्ड हमने किया और हर काम मतलब अन्य विभागों का काम हमारी बहनों से करवाया जाता है, लेकिन उसका कुछ भी मूल्य मतलब क्या दस हज़ार रुपये मिलता हो, दस हज़ार रुपया भी टाइम से नहीं मिला। भगवान चाहे कि सरकार को बुद्धि आ जाए और हमारा कुछ करे तो हमें सरकारी किया जाए। हमें हमारी बहनों को रिटायर किया, उनका उनका भी जो उन्होंने वादा किया वो पैसा दिया जाए। जो हमको पंद्रह सौ रुपये का प्रोत्साहन राशि दी थी उन्होंने, जो बढ़ाया था मानदेय, वो भी नहीं दिया, वो भी क्या दिया जाए। हमारी बहनें जो मिनी कार्यकर्ता हैं, वो मिनी कार्यकर्ता हैं इतना काम करती है, उनके पास सहायिकाएँ नहीं है, तो हम ये चाहते हैं कि हमारी बहनों को सहायिका दी जाए, उनको भी एक आंगनबाड़ी वर्कर बनाया जाए, कार्यकर्ता बनाया जाए, ना कि नवीन आंगनबाड़ी नहीं खोलना चाहिए, क्योंकि इन्हीं को कार्यकर्ता बनाया जाए।
सीएम तो अपने आप को भाई बोलते हैं, आप लोगों का तो भला नहीं कर रहे हैं।
बहन बना के बहनों का शोषण कर रहे हैं। सुनते ही नहीं कभी बहनों की बात को। पूरी ज़िंदगी जवानी में देखो शासन का काम किया और जब बुढ़ापा आएगा तो घर बैठती है हमारी बहनें, खाली हाथ बैठती है। कितनी गंभीर स्थिति है महिला बाल विकास विभाग की। सारे विभाग में जब रिटायरमेंट होते हैं तो कितने गाजे बाजे के साथ उनको घर लाया जाता है, वो लाखों रुपए लेके घर बैठते हैं, उनकी पीढ़ी आराम से खाए। और हमारी स्थिति ऐसी अभी हमारी बहनें जो बैठी है घर, रोती रोती घर।
देखिए, आपसे सारे काम करवाए गए, वैक्सीनेशन में भी आप लोगों ने भूमिका निभाई थी।
वैक्सीनेशन भी हमने करा करवाया। एक एक व्यक्ति को पकड़ पकड़ के लाए। टीचरों टीचर और आशा कार्यकर्ता की हिम्मत नहीं थी कि वो पब्लिक को ले आए।
और इनकी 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 तो सभाओं में भी आप लोग भीड़ बढ़ाते हो।
और हर जहाँ भी जहाँ भी कोई भी मंत्री आ रहा है, सीएम आ रहा है, ये कोई भी आ रहा है, नेता आ रहा है, राजनेता आ रहा है, तो उनके लिए हमको रंगीन ड्रेस पहना के बुलवा लिया जाता है और भीड़ करी जाती है। लेकिन कभी हमारे लिए सुनवाई भी तो करनी चाहिए कि नहीं? हमको परमानेंट करें, सबको योग्यता अनुसार परमानेंट किया जाए और हमारे को नहीं तो बीस हज़ार मानदेय करे, कम से कम बीस हज़ार तो मानदेय मिलना ही चाहिए। ये महँगाई कितनी है, पंद्रह बारह सौ की तो टंकी आ रही है गैस की। हमारे को मोबाइल दिया, ऐसे सड़े मोबाइल दिया जो चले ही नहीं। उसके बाद हमारे बैलेंस है तो वो सारा काम हमको मोबाइल पे करने का। ठीक है, हमारी पढ़ी लिखी कार्यकर्ता हैं वो तो कर लेती, जो अनपढ़ हैं उनको बहुत परेशानी आती है। फिर रजिस्टर भी ओके करने, बारह बारह पंद्रह पंद्रह रजिस्टर ओके करने, उसके बाद मोबाइल पे डालना। कभी ऐसा भी होता है कि मोबाइल पे नहीं डाल पाते तो तुरंत आपने आज की अनुपस्थिति दर्ज कर रहे हैं क्योंकि आपने मोबाइल पे नहीं डाला।
बीजेपी का एक नारा है कि एक देश एक विधान, लेकिन ये कैसी व्यवस्था है मध्य प्रदेश में कि कुछ कर्मचारियों को पेंशन पेंशन के साथ साथ एक बढ़ा हुआ वेतन मिलता है और हजारों लाखों आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को तिरस्कार की दृष्टि से देखती है सरकार। सालों गुजरने के बावजूद भी इनको मात्र पाँच दस हज़ार रुपये मिलते हैं और रिटायरमेंट के बाद इनके हाथ में कुछ नहीं होता। सरकार को इस बारे में सोचने की ज़रूरत है, शायद इनके सद्बुद्धि यज्ञ से कुछ असर हो। और सरकारें अक्सर ये भूल जाती हैं कि एक आंसू भी हुकूमत के लिए खतरा है, तुमने देखा नहीं आंखों का समंदर होना। इनकी मांगों पर और समस्याओं पर आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।